तो कल वाली वीडियो में ना सब लोग पूछ रहे थे कि दीदी आप अपना प्रीमिक्स का नाम बताइए ना, उसकी फ़ोटो मुझे दिखाइए ना। तो ये है all purpose veg vanilla premix, ये प्रिंस्टाइन का है और साथ में ये प्रीमियम क्वालिटी का है, ठीक है। इसमें तीन चार क्वालिटी अलग अलग मिलता है, बेकरी का, प्रीमियम का, नॉर्मल वाला जिसमें केक जेल यूज़ करते हैं वो। तो ये सादा है, इसमें आपको कुछ भी नहीं डालना पड़ता है, सब कुछ इसमें होता है। तो ये मैंने लिया है एक कप और ये हमको जो केक बनाना है ये बनाना है एक पाव का। तो एक पाव का केक बनाएंगे तो हम कितना मेज़रमेंट लेंगे, तो आधा कप लेंगे, मतलब हंड्रेड एम एल वाला जो कप है ना उससे आधा कप लेना है। आधा कप मतलब मतलब ग्राम से लेंगे तो ऐसा लगता है साठ सत्तर ग्राम के आसपास, बहुत कम, थोड़ा सा एकदम आधा कप में आता है, ठीक है। अब बढ़िया से डाल दीजिए पानी, पानी डाल के कर दीजिए मिक्स। तो प्रीमिक्स से बनाने में ना केक ये सबसे अच्छा है कि कुछ डालना नहीं है, ना चीनी ना दही ना ये ना वो, कुछ भी <laughs> नहीं है। ये वो तो नहीं डालना पड़ता, लेकिन इसमें कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ पानी डालो, तेल डालो, अपना प्रीमिक्स लो, अब बढ़िया से मिक्स कर दिया। बढ़िया से नहीं भी मिक्स हुआ ना तो भी मतलब मिक्स कर दीजिए पानी, उसमें लम्स वगैरह ना रहे, बस इतना ही करना है। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ ऑरेंज इमल्शन। तो ये इमल्शन का ना थोड़ा सा फ्लेवर बड़ा मतलब एकदम ही लाइट है, तो मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा डाल रही हूँ ताकि कलर भी अच्छा आ जाए और मतलब खुशबू तो इतनी बढ़िया आ रही थी ना, ऐसा लग रहा सच में संतरा ही खा रहा है। फिर इसमें डाल देंगे हम लोग थोड़ा सा तेल, मतलब आधे के चम्मच का आधे का आधा, मतलब वन एक छोटा चम्मच का वन फोर्थ इतना डालना है, एकदम मतलब चुटकी भर नाम का सिर्फ शाइन आ जाए बस उसके लिए। नहीं डालना है तो तेल हटा भी देंगे, नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा, बिना तेल के भी बहुत बढ़िया बनेगा। अच्छे से अपने इसमें पोर कर लीजिए। और केक के बैटर को पोर करने के लिए इतना तैयार होने की बिल्कुल भी <laughs> ज़रूरत नहीं है, नॉर्मली आप केक के बैटर को अपने केक टिन में पोर कर सकते हैं। तो मैंने लिया तवा, उसके ऊपर रख दिया स्टैंड और उसको केक का टिन, छः इंच वाला केक टिन लिया मैंने और इसको कम से कम दस से पंद्रह मिनट लग जाएगा बेक होने के लिए, ठीक है। दो मिनट प्री हीट मैंने पहले ही किया है, लो फ्लेम पे बेक करेंगे, ठीक है। फिर टूथपिक से चेक करेंगे, उसके बाद निकालेंगे। और जब तक वो केक रखी हूँ बेक होने के लिए तब तक मैं जाती हूँ बाज़ार से संतरे लेके आती हूँ। पंद्रह मिनट में मैं आ जाऊँगी, घर के पास ही मार्केट, दूर नहीं जाना है। तो ये देखिए आके मैंने चेक भी कर लिया। जब तक वो ठंडा होगा तब तक संतरे को बढ़िया से छील लीजिए। मुझे सिर्फ इसका रस चाहिए, गुद्दा नहीं चाहिए। और ये केक मैंने सिर्फ दो सौ रुपये में दिया है। आप सोच सकते हैं कि कितने का मेरा क्या बनेगा, कितने का मैं संतरा चालीस रुपये का लेके आ रही हूँ आधा किलो, बड़ी मुश्किल से मना के अस्सी रुपये किलो, नहीं तो एक सौ दस रुपये बोला था, नहीं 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 बोल के फिर लेके आई, ठीक है। इसका रस चाहिए तो निकल ही नहीं था, फिर मैं हाथ से दबाने की कोशिश की, भी पता बड़ा गर्म हो गया है। तो फिर अपना मैशर लिया, जो मैशर होता है ना पाव भाजी वाला, उसी से बढ़िया से एकदम दबा दबा के इसका रस पूरा निकाल लिया। और थोड़ा सा डाला था चीनी, ताकि ना मैं खा के पहले देखी थी एक पीस खट्टा लग रहा था मुझे, लेकिन मुझे इसका जो स्पॉन्ज है मुझे उसमें रियल ऑरेंज का फ्लेवर चाहिए था, ऐसे मतलब आर्टिफिशियल अपना क्रश नहीं चाहिए था इसके लिए। और ये उनका डिमांड बिल्कुल भी नहीं था, उन्होंने सिर्फ बोला था कि मुझे दो सौ रुपये के तक का ही केक चाहिए, भले छोटा रहेगा तो चलेगा, मतलब मुझे एक पाव तक का चलेगा, लेकिन मुझे मतलब फ्लेवर कुछ नया खिलाइए, न वही पाइनएप्पल और वो वो नहीं चाहिए, कुछ अलग। तो अलग मैं, मुझे समझ में नहीं आता अलग क्या बनाऊँ। बस मुझे जब मैं अपना इमल्शन का डब्बा खोली ना तो मैं मैंगो मैं सोच के चल रही थी, लेकिन जैसे वो मेरे हाथ में ऑरेंज आया तो मैं बोली बस ख़त्म कहानी, <laughs> अब मैं ऑरेंज ही बनाऊँगी। तो मैंने डाल दिया, इतना सुंदर देखिए आधे कप में भी इतना मतलब बढ़िया बेस बन के रेडी हुआ है। और इसको पहले मैं दो ही लेयर कट की, ठीक है। फिर मैं सोची नहीं नहीं एक को थोड़ा मोटा लग रहा है, थोड़ा एक और लेयर करूँगी। तो फिर उसको तीन लेयर किए तो ना एक लेयर बहुत पतला हो गया, तो जो पत, बहुत पतला हुआ ना ये वाला ऊपर वाला, तो इसको मैं रखूँगी बीच में। तो जब भी कभी ऐसा हो जाए ना बहुत पतली लेयर या छोटी लेयर, क्योंकि छोटा हो गया है ये देखिए ऊपर का लेयर अक्सर छोटा ही रहेगा। तो फिर क्रीम में ना मैंने डाल दिया अपना ऑरेंज इमल्शन और डाल के बढ़िया से मिक्स कर लीजिए। फिर आइसिंग कर लीजिए और डिज़ाइन अपने हिसाब से जैसा खूबसूरत बनाना हो खूबसूरत बनाइए, या फिर जैसा कस्टमर के हिसाब से बनाना वैसा। मैं तो हर बार सोचती हूँ कुछ नया दिखा दूँ, तो इस बार मैंने डिज़ाइन तो रिपीट की है, लेकिन डेकोरेशन थोड़ा सा अलग किया मैंने, तो वो डेकोरेशन आप ज़रूर देख लीजिए। तो ये जो हमने अपना ओरिजिनल ओरिजिनल जो हमने <laughs> ऑरेंज और चीनी का जो रस निकाला है वो डाल दिया। मैं गुद्दा डालती लेकिन उनके बच्चे को खाना है, तो फिर मैं सोची कि पता नहीं पसंद आए ना आए, वो मुँह में आता है ना फिर वो तो फिर बच्चे वो नहीं करते। मैं बोली ठीक है एकदम नॉर्मल रखूँगी ताकि खाए, और आप इसका रिव्यू मुझे ज़रूर दीजिएगा। तो अभी तक उन्होंने भेजा नहीं है क्योंकि रात में ही मैं इसको दे के आई हूँ और मैंने अभी उनका भी मैसेज नहीं आया, मैंने भी मैसेज नहीं किया। तो मैसेज करके एक बार पूछूँगी कि भाई कैसा लगा। तो दूसरा वाला जो लेयर था उसको मैं रख दी और वापस अपने ऑरेंज सिरप से बढ़िया से उसको सोक कर दिया। और फिर अभी एक नया फ्लेवर लेके आने वाली हूँ जो अभी तक मैंने ट्राई नहीं किया है, वो बहुत ही जल्द आप लोग को दिखाऊंगी, क्योंकि मैं बता नहीं सकती। आप लोग को भी पता है कि मैं क्यों नहीं बता देती पहले, अगर पहले बता देती तो क्या हो जाता है। जी बिल्कुल वही वही, इसके लिए मैं पहले नहीं बता रही हूँ। तो मैं लेके आऊँगी फिर बनाऊँगी फिर दिखाऊँगी, ठीक है। तो अच्छे से तीन तीनों लेयर लगा दिया। अब ये 200 का केक नहीं, अब ये 300 का पूरा लग रहा था केक, क्योंकि पूरा अच्छे से मैंने जैसे अपना आधा किलो वाला केक बनाती हूँ पूरा फुल वैसे ही बना दिया, बढ़िया से क्रीम व्रीम लगा के एकदम अच्छा। और वो बोलती हैं कि आपका क्रीम मुझे बहुत पसंद है, मतलब बच्चे उन्होंने एक दो बार मुझसे दो बार शायद लिया है पहले, और फिर ये तीसरी बार लेके जा रहे हैं। और उनको ना वो पूछ भी रही थी कि आप ये वीडियो कब बनाओगे, तो फाइनली <laughs> मैंने ये वीडियो बना दी। मैंने उनको बोला भी कि मैं ये केक दो सौ रुपये में कभी नहीं देती, किसी को भी नहीं देती मैं, लेकिन मुझे वीडियो बनानी थी इसलिए मैंने ये केक आपको दो सौ रुपये में दिया। वो बोल रही हैं हाँ मुझे पता है। तो वो बोली इसकी वीडियो कब आएगी? मैं बोली आ जाएगी, जल्दी आएगी, ताकि वो अपने घर में सबको, क्योंकि जिसकी भी केक की मैं वीडियो बनाती हूँ सब लोग बोलते हैं कि इसकी वीडियो कब भी आएगी, मैं बोलती आ जाएगी आ जाएगी, वीडियो बनी है केक तो वीडियो तो आएगी आएगी। तो बोलते मुझे घर पे भेजना है कि मेरा केक है और ये Gokul Kitchen से आया है।
तो ये मतलब सुन के इतनी खुशी होती है होती है कि मतलब क्या बताऊँ आपको। तो अच्छे से लगा दिया क्रीम, नीचे स्क्रैप कर दिया, ऊपर अच्छे से स्क्रैप कर लीजिए, मतलब क्लीन कर लीजिए। और क्लीन करने के लिए मैंने हर बारी बताया है कि क्या करना है। आप जब भी नाइफ़ से ऊपर मतलब आगे से मतलब सामने से अपनी तरफ खींचना है नाइफ़ को, और हर बार कोई सूखा गीला तौलिया रखिए, सूखा नहीं गीला <laughs> तौलिया रखिए या टिश्यू पेपर रखिए, उसे अच्छे से क्लीन करिए नाइफ़ को, तभी वो पूरा अच्छे से क्लीन होगा। सब बोलते हैं ना कि मेरा ऊपर वाला एरिया अच्छे से क्लीन क्यों नहीं होता, तो आसान सा तरीका है, मतलब सिर्फ आपको देखना है टेक्निक को कि कर क्या रही हूँ मैं। बस अपने सामने से लेना और अपनी तरफ नाइफ़ को खींचना है, एक राउंड धीरे से लगा दीजिए, एकदम बढ़िया से क्लीन हो जाएगी। ये लिया मैंने न्यूट्रल जेल, इसमें डाल दिया मैंने ऑरेंज कलर। तो जब भी न्यूट्रल जेल में अगर आपको ड्रिपिंग करनी है या एकदम शाइन वाला ग्लेज वाला जो दिखाना है ना, अगर वो दिखाना है तो कभी भी इमल्शन का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इमल्शन का यूज़ करेंगे थोड़ा सा धुंधला टाइप हो जाएगा, वो क्रिस्टल वाला शाइन नहीं बचेगा। तो इसमें कलर का यूज़ करिए, तो मैंने कलर का ही यूज़ किया, ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर भी आता है, मतलब वो यूज़ कर सकते हैं। और ऑरेंज कलर क्या चॉकलेट कलर आता है, चॉक मतलब चॉकलेट एसेंस तो आता है, चॉकलेट कलर हर फ्लेवर का, हर फ्रूट वाले फ्लेवर का अलग-अलग से स्पेशली कलर भी आता है। अगर आप लोग को नहीं पता है तो आप लोग ले सकते हैं। नॉर्मल ऑरेंज, लाल, पीला, हरा तो आता ही है, स्पेशली हर वो फ्रूट का कलर भी आता है, जैसे स्ट्रॉबेरी का कलर अलग से आता है, अपना ऑरेंज का कलर अलग से आता है, चॉकलेट का कलर अलग से आता है, ऐसा है। तो अच्छे से पूरा मैं ऑरेंज वाले वो इतना खूबसूरत दिख रहा था केक, और जो ऊपर की एक पतली सी लेयर मैं निकाली थी ना, तो मैं एक बार ज़रूर टेस्ट करती हूँ। सच में जब भी मैं बेस बनाती हूँ ना तो कस्टमर को जब बना लेती हूँ, बनाने के पहले ही, मतलब बनाने के बीच में ही एक बार सोचती हूँ टेस्ट तो कर ही लूँ कि कैसा लग रहा है, पता तो चले केक का अंदर कैसा लगेगा। तो वो पतली वाली लेयर के साथ मेरा तो बनता ही बनता है, थोड़ा सा सोक करती हूँ, थोड़ा सा क्रीम लगाती हूँ और उसको ज़रूर खाती हूँ। फिर ये मैंने अपना लिया है कोल्ड जेल वनीला वाला, और ये नहीं है तो नॉर्मल अपना व्हिपिंग क्रीम चलेगा, परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। मेल्टेड व्हिपिंग क्रीम लीजिए, वाइट कलर की होती है, धीरे धीरे छींटे मार दीजिए। आप सोचेंगे आप तो ये डिज़ाइन एक बार दिखा चुके हो, फिर से वही चीज़ दिखा रहे हो। रुकिए तो, रुकिए तो, और क्या है <laughs> रू सुनिए तो, क्यों है कफ़ा। तो उतना करने के बाद दो बार छींटे ब्लैक और वाइट का मारने के बाद, क्योंकि जो बिल्कुल नए होंगे उनको नहीं पता होगा, जिन्होंने ये वीडियो देखा है उनको तो पता होगा, जिन्होंने नहीं देखा है तो बस वो हाथों से ही छींटा मार लेना है और वो डिज़ाइन आपकी कंप्लीट हो जाएगी। फिर जो ऑरेंज लाई थी ना, ऑरेंज ना सूखा सूखा मिल रहा है अभी, शायद ऑरेंज का सीज़न ख़त्म हो रहा है कि क्या मुझे नहीं पता, क्योंकि जितनी जगह मैं गई लेने के लिए उतनी जगह मुझे मतलब यही ऑरेंज मिला। वो जो बड़ा वाला ऑरेंज कलर का ऑरेंज मिल रहा था ना, बीच में मिल रहा था, वो ऑरेंज नहीं मिल रहा है। मैं बोली कोई बात नहीं, जो मिल रहा है काम उसी से चला लेंगे।
तो ऐसे ले लिया, बढ़िया से उसको कट कर लीजिए दो तीन पीस में, जितने पीस पे लगाने हैं। तो ऊपर की डेकोरेशन में वैसे ही करिए, थोड़ा सा चेंज करूँगी मैं, परेशान मत होइए, थोड़ा देर रुकिए। तो ये कट ही नहीं रहा, कटो भाई कटो। हम्म, ये देखिए कट गई ये, और इधर से भी काट देती हूँ, ये कट गई, ठीक है। अब इसको हटा लेंगे और ये लाइन बाई लाइन इसको लगाना है तो लगा लेंगे जितनी जितनी लेयर। अगर वो वाली ऑरेंज होती तो मैं सोच रही थी कि पूरा वहाँ से यहाँ तक का पूरा मैं कवर करती, बहुत सुंदर लगता, लेकिन वो था नहीं, चल जा रहा था, ये भी इतना बुरा नहीं लग रहा था। फिर मैंने लिया काला वाला अंगूर, ठीक है, और उसको मैंने मतलब बीच से कट करके उसके भी आधे का आधा करके और साइड में लगा रही। इतना गजब लग रहा था ना, क्या बताऊँ, एकदम मतलब दिल गार्डन गार्डन लग रहा था, <laughs> दिल गार्डन गार्डन हो गया। तो आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी? अब मैं ना एक अभी नहीं बताऊंगी, फिर मैं बता दूंगी तो फिर वही बात हो जाएगी, तो बताऊंगी नहीं दिखाऊंगी। तो आप एकदम बेसब्री से इंतज़ार करिए उस वीडियो का। उसने मैंने दो तीन वीडियो नए नए मतलब बहुत माइंड ब्लोइंग वाले सोच के रखे हैं, सोच के नहीं रखे हैं, एक दो मैंने वीडियो बना भी लिए हैं, बहुत जल्द अपलोड भी कर दूँगी। ये देखिए ऐसे करके और ऐसे पूरा कट कर लेना है, साइड में पूरा लगा देना है। तो आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, डेकोरेशन कैसी लगी वो भी बता ही दीजिएगा। पसंद आई होगी वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा और हर रोज़ साढ़े बारह बजे कुछ नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैंने फ़ोटो भी लगा दी है, जिसको स्क्रीनशॉट लेना है ले लीजिए और आप भी ट्राई करिए।